नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल साथियों, मैं आपका दोस्त शुभचिंतक फार्मर jaikumar nagpur Maharashtra से biofloc practical learning and fishfarming के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज मैं किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बोलना चाहूँगा, जो भी भाई Biofloc का कल्चर करने की इच्छा रखते हैं, अगर उन्हें किसी भी किस्म की दिक्कत या परेशानी हो तो आपको स्क्रीन पर इस साइड में आपको एक व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, उस व्हाट्सअप नंबर पे आप मुझे कभी भी व्हाट्सअप करिए, मैं समय रहते उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और जो भी भाई चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उससे के बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि मेरे कल्चर को पूरे पूरे पाँच महीने कंप्लीट हो चुके हैं। तो पाँच महीने का आपको आज मैं टैंक अपडेट देने जा रहा हूं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, ये मेरे फिफ्थ मंथ के टैंक का अपडेट है और ये अभी ही मैंने पूरा इसका टेस्ट किया है। तो आपको वाटर पैरामीटर बताता हूँ पूरे फिफ्थ मंथ में क्या पैरामीटर है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अमोनिया से। तो अगर अमोनिया को आप देख पा रहे हैं तो अमोनिया जो है वो ज़ीरो पी पी एम ही बता रहा है। ज़ीरो पी पी एम आप देख सकते हैं उसके साइड में, हाँ ज़ीरो पी पी एम ही अमोनिया है। तो मैंने करीब करीब दोस्तों पंद्रह से बीस दिन हो रहे हैं मैंने इसमें कोई मोलासिस नहीं मिला है। अगर मान के चलिए कि एक महीने से कोई मोलासिस मैं इसमें ऐड नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ टॉपअप के तौर पे कभी-कभी बीस पच्चीस दिन में चालीस से पचास ग्राम मिला देता हूँ। तो थोड़ा सा जैसा अमोनिया ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आता है तो मैं ऐड कर देता हूँ, तो अमोनिया वैसे ही ज़ीरो हो जाता है। और नाइट्राइट उसी के बाजू में आप नाइट्राइट देख सकते हो, नाइट्राइट जो है नाइट्राइट भी पूरा ज़ीरो है। नाइट्राइट तो आज तक के मेरा बिल्कुल इंक्रीज़ नहीं हुआ है, ये बहुत ही अच्छी बात है। और जैसे कि आप फ्लॉक की डेंसिटी देख रहे हैं, फ्लॉक की डेंसिटी भी करीब करीब ट्वेंटी एम एल है, तो काफ़ी अच्छी फ्लॉक की डेंसिटी है। ये अभी भी पूरी तरीके से सेटल नहीं हुआ है, तो मे भी हो सके बीस से पच्चीस एम एल में जाएगा ये फ्लॉक। और आपको दिखाता हूँ कि टी डी एस जो है चौदह सौ समथिंग है, आप नज़दीक से देखिए चौदह सौ बयालीस इसका टी डी एस है। और सैलिनिटी आप देख सकते हैं, सैलिनिटी है करीब करीब वन पॉइंट ट्वेंटी टू, यानी एक पी पी टी के ऊपर इसका सैलिनिटी है, जो बहुत ही बढ़िया है। एक से दो पी पी टी हमें Biofloc की सैलिनिटी रखनी होती है। और उसी के बाजू में आप इसका पी एच देख सकते हैं, पी एच सेवन है। तो दोस्तों, कल मैंने इसमें जो अपना बुझा हुआ चूना है वो ऐड किया था। तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखने वाली बात ये है कि जब भी हम लोग हमारे कल्चर को जैसे फोर मंथ थ्री मंथ के ऊपर हो जाएंगे तो धीरे धीरे करके आपका पीएच जो है वो डाउन होना शुरू हो जाएगा। जैसा मेरा पीएच अभी धीरे धीरे हर हफ्ते मुझे बुझा हुआ चूना जो है या तो C A C O three add करना ही होता है। ये अभी आपको सेवन दिख रहा है क्योंकि मैंने कल इसमें बुझा हुआ चूना मिलाया, अदरवाइज़ पीएच करीब करीब सेवन से भी नीचे जा चुका था, सिक्स पॉइंट एट में जाके वो स्टील हो रहा था। तो अभी फ़िलहाल की जो सिचुएशन है ये तो बहुत अच्छी सिचुएशन है और पैरामीटर सारे मेंटेन है। मैं कल भी एक बार फिर से धीरे धीरे करके थोड़ा सा C A C O three add करूँगा तो मेरा पीएच जो है वो मेंटेन कर लूँगा। बाकी सारे पैरामीटर तो मेंटेन ही है, टीडीएस से लेके सारी चीज़ बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन है, तो इसमें कोई तकलीफ़ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको एक चीज़ बता दूं कि ये कल्चर में ज़ीरो मोर्टेलिटी है, बिल्कुल मोर्टेलिटी बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ है और बहुत ही हेल्दी फिशेस है। कल्चर काफ़ी पुराना है, इसलिए आपको फ्लॉक में भी पानी थोड़ा सा हल्का सा आप उसको डार्क दिख रहा होगा और वही मेरे वाटर कलर का भी आपको कलर डार्क दिख रहा होगा, क्योंकि दोस्तों ये खुले में है, काफ़ी धूल वगैरह भी यहाँ से आती है। बाकी पैरामीटर तो बहुत अच्छे से मेंटेन है। और अगर आप वाटर का स्मेल भी लेते तो स्मेल भी बिल्कुल भी ज़रा से स्मेल इसके अंदर नहीं है, जैसा Biofloc का वाटर होता है वैसे ही वाटर है। देखिए पीएच जो है अभी 6.9 बता रहा है, मतलब पीएच थोड़ा सा डाउन हो गया है। तो पीएच को तो खैर हम लोग सी ए सी ओ थ्री मिला के मेंटेन कर सकते हैं। तो यही थी मेरी फिफ्थ मंथ की टैंक अपडेट और काफ़ी पॉजिटिव तरीके से चल रहा है मेरा कल्चर। अभी देखते हैं इसमें क्या ग्रोथ होती है, क्योंकि अभी जो ठंड के जो 90 डेज़ थे, 90 डेज़ में से करीब करीब समझिए 80 डेज़ तो मछली ने बिल्कुल ना के बराबर फीड उठाया है। 10-5 परसेंट फीड उठाती थी वो 3-4 दिन में एक आध बार, बाकी तो बिल्कुल ना के बराबर फीड था। तो मैंने बॉडी वेट भी बताया है कितना है। खैर अभी यहाँ से देखेंगे कि कल्चर किस तरीके से रन होता है। और मेरे लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि मेरा पानी जो है वो लीकेज होने लगा है, आप देख सकते हैं यहाँ से। देखिए ये देखिए पानी का मैंने छोटा सा नाली बना दिया है वहाँ पे, ताकि वाटर वहाँ से निकलते रहे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा पानी जमा हो रहा था। तो ये पानी अभी दोस्तों निकलेगा और अभी किसी भी तरीके का कोई लेबर मुझे नहीं मिल रहा है और लॉकडाउन की स्थिति पूरे देश में गोइंग ऑन है और बेस्ट है कि अपने घर में रहें और सुरक्षित रहें, इसलिए अभी इसका काम नहीं कर सकते। तो अभी मैं ही इसको देखूंगा। आज मैंने ट्राई किया लेकिन ये मुझसे नहीं हुआ ये काम। तो अभी बेसिकली अभी जितना पानी उसका खाली हो सकता खाली होने देंगे और उसके बाद उसको रिपेयर करके इसको हम लोग मेंटेन करने वाले हैं। यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि पानी सीपेज हो रहा है, लेकिन कल्चर जो है कल्चर बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है दोस्तों।
और बाकी सारे पैरामीटर भी मेंटेन है, किसी किस्म की कोई दिक्कत परेशानी है नहीं। और मछली फीडिंग वगैरह भी काफ़ी बढ़िया ले रही है। तो ओवरऑल बाकी सब ठीक चल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों काफ़ी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली होंगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो और अपने भाई की मेहनत ज़रा भी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और कमेंट करिए दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को जो भी भाई Biofloc करने की इच्छा रखते हैं, जो सीरियस है इस काम को लेके, अगर उनके साथ में इस वीडियो को शेयर करिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूँ मेरी अगली अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान। सब्सक्राइब करिए यूट्यूब चैनल को और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके।